Hello students, polytechnic Libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, जो आगामी जून माह में आपकी सम सेमेस्टर परीक्षा या वार्षिक परीक्षा या फिर बैक पेपर या स्पेशल बैक पेपर होना है, उसी के संबंध में एक बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिस BTEUP की तरफ से प्राप्त हुआ है और वो है जो सात छात्र छात्राओं के विवरण हैं उसमें संशोधन के संबंध में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये पत्र है छब्बीस पाँच दो हज़ार तेईस का। इसमें आप साफ साफ दे सकते हैं कि बहुत सारी संस्थाओं ने बताया है कि छात्र छात्राओं के विवरण, जैसे उनका जेंडर मेल का फीमेल, फीमेल का मेल हो गया, उनकी कैटेगरी, उनकी जन्म तिथि गलत है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर गलत है, उनका फोटो और सिग्नेचर जो सिग्नेचर है वो गलत अपलोड हो गया है। तो इसी के लिए बच्चों ये महत्वपूर्ण नोटिस है कि जिन भी छात्र छात्राओं की ये सभी चीज़ें गलत हो गई हैं तो उनको सुधार करने का एक मौका दिया गया है BTEUP की तरफ से। तो बच्चों इसमें ये सारे संशोधन हो सकते हैं जो आपने मैंने आपको बताया, चाहे जेंडर हो, चाहे कैटेगरी, जन्म तिथि, email ID, mobile number, photo और सिग्नेचर। सिर्फ आपका छात्र का नाम नहीं बदलेगा, पिता का नाम और माता के नाम को छोड़ करके ये सभी संशोधन हो सकते हैं। और ये संशोधन होंगे संस्था स्तर से। संस्था जब लॉगिन करेगी तो वहां से बच्चा अपनी एप्लीकेशन देगा कि उसके साथ ये प्रॉब्लम है, इस तरीके की दिक्कत है, और वहां से फिर संस्था वाले उसको लॉगिन करके ठीक कर देंगे, करेक्ट कर देंगे। जैसे किसी की फोटो में फोटो किसी और की लगी है, सिग्नेचर किसी और के अपलोड हो गए हैं, तो संस्था वाले उसको ठीक कर सकते हैं। तो जो स्टूडेंट्स को क्या करना है कि अपना लॉगिन करके आप देख लीजिए, अभी परीक्षा फॉर्म भर रहे हैं स्टूडेंट लॉगिन से, स्टूडेंट लॉगिन से सारी डिटेल अच्छे से मिला लीजिए। कोई भी विसंगति या गलती उसमें समझ में आ रही है तो तुरंत आप अपनी संस्था में जाकर के एक एप्लीकेशन लिखिए। एप्लीकेशन में सारी चीजें आप इंगित करते हुए और जरूरत पड़े तो उसमें सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, जैसे हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, उसमें डेट ऑफ बर्थ वगैरह लिखी रहती है आपका सारी, और इस तरीके की चीजें जो ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर है या फोटो, सिग्नेचर, जो भी प्रॉब्लम आ रही है वो सारी चीजें सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगा करके अपनी संस्था में दे दीजिए। तो संस्था की तरफ से उसको करेक्ट कर दिया जाएगा, उसमें संशोधन कर दिया जाएगा। तो ये जो संशोधन है ये बच्चों 28/5/2023 से लेकर के 3 जून 2023 तक उपलब्ध रहेंगे। मतलब इस डेट के बीच में ही आपको संशोधन करा लेना है। यदि आप इस डेट के बीच में संशोधन नहीं करा पाते हैं तो फिर आपको दोबारा मौका नहीं मिलेगा। और देखिए कितनी महत्वपूर्ण बात लिखी है कि साथ ही संशोधित किए गए छात्र छात्राओं के विवरण के अनुसार परिषद द्वारा प्रवेश पत्र भेजे जाएंगे, वेरिफिकेशन फॉर्म भेजे जाएंगे, अंक पत्र एवं डिप्लोमा प्रमाण पत्र भी निर्गत किए जाएंगे। यानी ये जो डेटा हो जाएगा ये फाइनल ईयर के जो बच्चे हैं उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है और सभी के लिए है, क्योंकि आगे चल करके जो भी अंक पत्र, डिप्लोमा प्रमाण पत्र, अभी जो प्रवेश पत्र परीक्षा के लिए वेरिफिकेशन फॉर्म, वो इसी डेटा के आधार पर निर्गत किए जाएंगे। सभी वेरिफिकेशन प्रवेश पत्र में आपकी फोटो, साइन सब कुछ रहता है और अंत में अंक पत्र और डिप्लोमा जो जारी होगा उसमें सारी डिटेल रहेंगी। तो इसमें बच्चों फिर उसमें संशोधन नहीं हो जाएगा, जिसमें साफ लिखा है जिसमें किसी भी प्रकार का संशोधन भविष्य में किसी भी दशा में नहीं किया जाएगा। उक्त समय अवधि के पश्चात किसी भी दशा में उक्त से संबंधित आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे, जिसके लिए संस्था स्वयं उत्तरदायी होगी। तो ये छात्र छात्राओं को अपना खुद से चेक कर लेना है, जो भी विसंगति है उसको एप्लीकेशन लिख करके अपनी संस्था में बता करके उसको लग करके ठीक करा लेना है। तीन जून के पहले पहले, अंतिम तिथि का इंतजार मत करिए, अट्ठाईस मई से लेकर के तीन जून के पहले पहले उसको संशोधित करा लीजिए। तो ये था बच्चों आपके लिए महत्वपूर्ण अपडेट। इस बात को आप अपने साथियों को भी बता दीजिए ताकि किसी की त्रुटि हो। कई बार बच्चे बीच बीच में पूछने आते रहते हैं कि सर हमारे में ये त्रुटि है, कब ठीक होगा, तो यही मौका है ठीक कराने का, उसको आप ठीक करा लीजिए। तो इसी के साथ I thank you very much. फिर मिलेंगे एक नई जानकारी और नए अपडेट के साथ। आप सभी का दिन शुभ हो।